अजमेर के अलवर गेट थाना पुलिस ने क्रिकेट मैच पर ऑनलाइन सट्टा लगाने वाले सटोरी को गिरफ्तार कर लाखों का हिसाब जब्त किया है। साथ ही आरोपी के पास रखे लैपटॉप और मोबाइल के साथ ही अन्य सामग्री भी जब्त की गई है, जिसे लेकर पुलिस अनुसंधान में जुटी है। मामले का खुलासा करते हुए थाना प्रभारी रविंद्र सिंह हाड़ा ने बताया कि पाकिस्तान में हो रहे क्रिकेट प्रीमियर लीग के दौरान इस्लामाबाद व कुवैत के बीच चल रहे मैच पर ऑनलाइन सट्टा लगाते हुए आरोपी शुभम विजयवर्गीय को जयपी नगर स्थित निवास स्थान से गिरफ्तार किया गया है। आरोपी से लैपटॉप, डायरिया और मोबाइल के साथ ही सट्टे का लाखों का हिसाब भी जब्त किया गया है, जिससे कि इसे लेकर पूछताछ की जा रही है। साथ ही इसके कॉन्टैक्ट कहां-कहां है, इसकी भी ट्रेसिंग की जा रही है। आरोपी शुभम लंबे समय से सट्टे की खाईवाली में लिप्त है और पहले भी इस तरह की हरकतें कर चुका है। इस सट्टे की मामले में शहर के कौन-कौन लोग जुड़े हैं, इसे लेकर जानकारी जुटाई जा रही है और जब्त किए हिसाब को लेकर भी आरोपी से पूछताछ की जा रही है।
जी सर। जी सर।
शहर में चल रहे जुए सट्टे के खिलाफ विशेष अभियान श्रीमान एसपी साहब के द्वारा चलाया गया है, जिसके अंतर्गत हमने शुभम नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से हमने एक लैपटॉप और कुछ मोबाइल्स बरामद किए हैं। उस व्यक्ति के अनुसार बताया गया कि जब ये व्यक्ति ऑनलाइन सट्टा करता है तो जो ट्वेंटी ट्वेंटी मैच या जो भी क्रिकेट के सट्टे होते हैं उसमें ये अपना दाव लगाता है और कई लोगों से ये मुनाफा भी अर्जित करता है। हमने IT act में मुकदमा दर्ज किया है। पाकिस्तान लीग के अंदर चल रहे इस्लामाबाद व क्वेटा के मध्य होने वाले मैच के अंतर्गत इसने कई जगह पर दाव लगाया और वो हमने विशेष मुखबिर नियुक्त किया, जिन्होंने तकनीकी विश्लेषण के आधार पर इस व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। इसके पास जो मिला लैपटॉप है उसके अंतर्गत जितनी भी चीज़ें हैं वो सबने हमने साइबर एक्सपर्ट के थ्रू निकाली हैं और उनसे हम आगे पता लगाएंगे किन किन व्यक्तियों से मिला हुआ है तथा ये लाइन कहाँ से ले रखी है।
कोई रकम बरामद हुई सर?
नहीं, इनके पास से लाखों रुपए का हिसाब बरामद किया है, जिनकी डायरी हमने बरामद की है, जिनमें कई लोगों के नाम अंकित हैं, जो भी हमने पता किए हैं, उनसे पूछताछ भी की जाएगी।
लगभग कितने का हिसाब बरामद हुआ?
कम से कम इसका पचास से साठ लाख रुपए के आसपास का हिसाब बरामद हुआ
बुकीज जो पाकिस्तान से मैच हो रहा है तो कहीं कोई लिंक है या?
है। नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन ये बुकी जो है अभी वर्तमान में इसने बताया कि ये बुकी जो है RAJASTHAN या अजमेर के ही हैं, जिनसे पूछताछ जारी की जाएगी।
ठीक।